नमस्कार, मैं हूं Sunil Bobby और आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad. शिक्षकों के लिए फिर एक बड़ी खबर लेकर आया हूं। <coughs> सरकार जैसे ही किसी मुद्दे पर कार्य करती है और अगर जिसके लिए किया जा रहा है उन्हीं में से कुछ लोग अगर कोर्ट चले जाते हैं, जैसे बहाली, शिक्षकों की बहाली पर अगर बात कर ले तो उसके अभ्यर्थी अगर कुछ अगर कोर्ट चले जाते हैं तो तत्काल उस बहाली पर रोक लगा दिया गया है, लग जाता है, लगा दिया जाता है। लेकिन आज एक और परिस्थिति अप्रशिक्षित शिक्षकों को लेकर बना हुआ है। अप्रशिक्षित शिक्षकों को हटाने का मन सरकार बना चुकी है। इसको लेकर प्रत्येक जिलों और प्रखंड में भी पत्र जारी हो गया है, उनका वेतन रोकने का आदेश दिया गया है और हटाने की प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इस पर आज शिक्षक संगठनों के द्वारा आवाज़ उठने लगा है कि जो अप्रशिक्षित है उनका भी कोई कारण रहा है, किस कारण से वो अब तक अप्रशिक्षित हैं। अप्रशिक्षित रहने किसी को एक मॉडल छूटा हुआ है, कोई उसमें फेल करके, तो उनको मौका मिलना चाहिए, लेकिन सरकार जो है वो हटाने के मूड में है। दूसरी एक और बात है, जैसा लोगों ने मुझे बताया, शिक्षकों ने बताया <coughs> कि जो ट्रेंड शिक्षक हैं वो पदाधिकारियों मैंने विभाग के भूल के कारण, भूल चूक के कारण कुछ वैसे शिक्षकों को भी नाम उसमें जोड़ दिया गया है जो प्रशिक्षित हैं लेकिन अप्रशिक्षित में उनका नाम जोड़ा गया है गलती से, और उनको भी वेतन रोकने की प्रक्रिया चल रही है। खैर वह तो सुधार जिला स्तर और प्रखंड स्तर पर हो जाएगा, होने के बाद में उनका वेतन चालू हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर है अचानक अप्रशिक्षित शिक्षकों को हटाने का जो कार्रवाई की जा रही है, आदेश दिया गया है शिक्षा विभाग के द्वारा, तो उनको फिर से मौका मिलना चाहिए। इसको लेकर विभिन्न संगठन जो हैं आगे आ रहे हैं। शिक्षक कोर्ट चले गए हैं और जब कोर्ट शिक्षक चले गए हैं तो तत्काल उनको वेतन मिलना चाहिए, हटाने का काम नहीं होना चाहिए। जैसे ही कोर्ट से कोई फैसला आता है हटाने का या फिर मौका देने का, उसके बाद ही विभाग को ऐसा काम करना चाहिए। इधर आज की बात कर ले तो यहाँ परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष बंसीधर ब्रजवासी के द्वारा यह विभाग को अवगत कराया गया है कि अप्रशिक्षित शिक्षक जो हैं वो कोर्ट चले गए हैं और इस स्थिति में आप उनका वेतन नहीं रोक सकते हैं, उनको हटाने की कार्रवाई नहीं कर सकते हैं। यानी कि आप उस पर तत्काल जो है अपने कार्य को रोक लगाएं और जैसे ही कोर्ट का फैसला आता है, आदेश आता है, आप करेंगे। देखिए क्या है, अप्रशिक्षित प्रारंभिक शिक्षकों की सेवा समाप्ति की कार्रवाई पर रोक लगाने के साथ ही वेतन भुगतान जारी रखने के लिए परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ ने शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव एवं प्राथमिक शिक्षा निदेशक को ज्ञापन दिया है। परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष ने शिक्षकों को लेकर एक ज्ञापन सौंपा है। नियोजित प्रारंभिक शिक्षक जो हैं अप्रशिक्षित उनका वेतन रोकने का आदेश शिक्षा विभाग के द्वारा जारी कर दिया गया है और हटाने की प्रक्रिया तेज है। इसी को लेकर ब्रजवासी जी के द्वारा यह विभाग को अवगत कराया गया कि वो कोर्ट चले गए हैं, तत्काल जब तक कोर्ट से फैसला नहीं आता है तब तक उनको वेतन रोकने का काम नहीं किया जाए। रोक के साथ ही वेतन भुगतान माने उनका रोक नहीं किया जाए, वेतन भुगतान लगातार किया जाता रहना चाहिए जब तक आदेश नहीं आ जाता है। संगठन परिवर्तनकारी के प्रदेश अध्यक्ष बंसीधर ब्रजवासी दिए के द्वारा दिए गए ज्ञापन में कहा गया कि सेवा समाप्ति की कार्रवाई को कई अप्रशिक्षित शिक्षकों द्वारा न्यायालय में चुनौती दी गई है। बिल्कुल हटाने को लेकर नियोजित शिक्षक जो हैं उसमें जो शामिल हैं, अप्रशिक्षित जिनको घोषित किया गया है, वह कोर्ट के शरण में चले गए हैं और सरकार को, विभाग को चुनौती दिए हैं। याचिकाकर्ताओं को कार्रवाई से मुक्त रखने का निर्देश दिया गया है। <coughs> जितने भी याचिकाकर्ता हैं अब तत्काल जो है उनको कार्रवाई से मुक्त रखने की बात मांग की गई है। इसके मद्देनजर बिहार राज्य मुकदमा नीति 2011 की कंडिका चार ग के तहत न्यायालय का निर्णय आने तक सभी अप्रशिक्षित प्रारंभिक शिक्षकों का सेवा समाप्ति एवं वेतन स्थगन की कार्रवाई से मुक्त रखने की मांग ज्ञापन में की गई है। यह कहा गया है कि जब तक न्यायालय में, कोर्ट में अगर मामला चलता रहे तब तक वैसे कर्मचारियों पर कोई कार्रवाई ना हो, इसको लेकर मांग किया गया है परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के बंसीधर ब्रजवासी के द्वारा। ज्ञापन में कहा गया कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो याचिकाकर्ताओं की तरह ही सभी प्रभावित शिक्षकों के न्यायालय जाने पर मुकदमों को बोझ बढ़ेगा। अगर सरकार इस पर तत्काल विभाग अगर मंथन कर उनका वेतन जारी नहीं करती है तो जितने भी उससे प्रभावित होने वाले कर्मचारी शिक्षक हैं, नियोजन इकाई से जुड़े हैं, वो सभी अगर कोर्ट चले जाते हैं तो न्यायालय का बोझ बढ़ेगा। सरकार इस मद्देनज़र, शिक्षा विभाग इस मद्देनज़र यह ध्यान रखे कि सभी कर्मचारी न जाए तत्काल, और जैसे ही कुछ गए हैं उस पर न्यायालय का जैसे ही फैसला नहीं आता तब तक उनका वेतन लगातार प्रति माह मिलते रहना चाहिए। और वैसे शिक्षकों के लिए जो अब तक न्यायालय नहीं गए हैं तो अन्य शिक्षकों के भी कांटेक्ट में हैं, नहीं भी हैं तो होंगे, तो तमाम बोझों को देखते हुए शिक्षा विभाग को चाहिए कि तत्काल इस पर संज्ञान लेकर उनको सभी जिलों को वैसे शिक्षकों को वेतन जारी करने का आदेश दे और कोई कार्रवाई अभी फिलहाल न किया जाए। न्यायालय में बात चल रही है। तो जैसे देखिए, अगर मान लीजिए कि शिक्षक बहाली की अगर बात कर लेते हैं तो शिक्षक बहाली की प्रक्रिया जैसे ही प्रारंभ होती है, कोई कोर्ट चला गया तो सरकार तो खुद <coughs> उस पर संज्ञान लेते हुए उस बहाली को तत्काल रोक देती है। तो वही वही नियम जो है जो वहाँ पर आपने लागू किया है, यहाँ पर भी लागू करने की ज़रूरत है। और ऐसा नहीं, वे शिक्षक भी लगातार प्रयासरत हैं कि मैं अपने उस मॉडल में पास करूं और प्रशिक्षित के रूप में सामने आए। लगातार प्रयासरत हैं, प्रयास है, किसी कारण से उनका वह प्रशिक्षण संपूर्ण नहीं हुआ है, पूर्ण नहीं हो पाया है, लेकिन वह प्रयासरत हैं। तो सरकार और शिक्षा विभाग को इस पर संज्ञान लेने की बात परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष ने पत्र के माध्यम से ज्ञापन सौंपते हुए यह जानकारी दी है कि तत्काल वैसे शिक्षकों को वेतन रोक, वेतन पर रोक नहीं लगाया जाए। जब तक न्यायालय का फैसला नहीं आता है तब तक उनका वेतन मिलते रहना चाहिए। तो चलिए, इस प्रकार से जो है लगातार शिक्षकों पर बातें हो रही है। लगातार जो है सरकार कुछ नई शिक्षा विभाग में मंथन करके एक तरफ जहां फर्जी शिक्षकों को हटाने की बात की जा रही थी, वहां पर अप्रशिक्षित शिक्षकों को भी, फर्जी शिक्षक पर तो जांच होना चाहिए। एक लाख से ज़्यादा फर्जी शिक्षक निगरानी के संदेह में हैं, शिक्षा विभाग इसको आगे लाई है और वेतन दे रही है। और शिक्षा विभाग को यह पता नहीं कि हम किनको वेतन दे रहे हैं, कौन फर्जी है। वेतन का बोझ बढ़ रहा है, लेकिन उनके पास से वह अप्रशिक्षित शिक्षकों का पूरा जो खाका है, जो डॉक्यूमेंट्स हैं, उनका प्रमाण पत्र है, गायब है। गलती किसकी? वह शिक्षक का भी नहीं, जो फर्जी हैं उनकी भी गलती नहीं, बल्कि ये विभाग की गलती है। आपने क्या किया उसको? फिर भी अगर वह फर्जी हैं तो निश्चित तौर पर विभाग कार्रवाई करे, निगरानी को जांच सौंपे। लेकिन उधर शिक्षक संघ के एक नेताओं का, एक नेता का यह आरोप था कि निगरानी में ही खुद खुद फर्जीवाड़ा है। आखिर निगरानी जांच कैसे कर रही है कि अब तक जांच नहीं हुआ है? विभाग कैसे जांच कर रही है कि पाँच सालों में भी जांच पूरा नहीं हो पाया है? एक तरफ फर्जी शिक्षकों की जांच, एक पर एक तरफ अप्रशिक्षित शिक्षकों की जांच। तो अभी कोर्ट में मामला है, तो इसको लेकर जरूर सरकार को संज्ञान लेनी चाहिए, विभाग को संज्ञान लेनी चाहिए और वैसे शिक्षकों को तत्काल वेतन नहीं रोकना चाहिए। तो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें। जैसे ही शिक्षा विभाग की कोई और नोटिफिकेशन जारी होता है आपके बीच हम लेकर आने का प्रयास करते रहेंगे। लेकिन उससे पहले एक निवेदन है कि अगर अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब। अगर इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर दें। अगर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर इंस्टाग्राम पर और फेसबुक पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं और डेली हंट पर भी आप हमें मगध संवाद को फॉलो कर सकते हैं। और अपना विचार कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे, डिस्क्रिप्शन में सारा लिंक हम दे दे रहे हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।